देश में नए किसान बिल के विरोध में जारी किसानों के विरोध प्रदर्शन इस वक्त देश में एक बड़ा मुद्दा बन गया है, जहां एक ओर किसानों के इस विरोध प्रदर्शन के समर्थन में कई सेलिब्रिटीज उतर आए हैं, तो वहीं कुछ इसे पॉलिटिशियन की साजिश बता रहे हैं। हर मुद्दे पे अपनी राय खुलकर सामने रखने वाली kangana ranaut ने भी ट्वीट करते हुए इसे ऑपोजिशन की साजिश बताई है। तो वहीं पंजाब की पॉपुलर सिंगर और बिग बॉस तेरह की स्टार himanshi khurana ने कंगना के इस ट्वीट पर ऑब्जेक्शन लेते हुए किसानों को सपोर्ट किया है। कुछ दिन पहले कंगना ने एक रिपोर्ट को कोट करते हुए कहा था, शर्मनाक है कि किसानों के नाम पर हर कोई अपनी रोटियां सेक रहा है। उम्मीद है कि सरकार किसी एंटी नेशनल एलिमेंट को इस मौके का फायदा नहीं उठाने देगी और खून के प्यासे टुकड़े गैंग को एक और शाहीन बाग बनाने का मौका नहीं देगी। कंगना की इस ट्वीट पर himanshi khurana ने करारा जवाब दिया है। himanshi ने कंगना की ट्वीट पर कमेंट करते हुए लिखा, चलो अब डिफरेंस नहीं रहा आप में और bollywood में, क्योंकि आपके अकॉर्डिंग आपके साथ गलत हुआ तो शायद आप ज़्यादा कनेक्ट कर पाती फार्मर्स से, चाहे वो गलत हो या सही, पर ये सब डिक्टेटरशिप से कम नहीं है। himanshi ने कंगना पर तंज कसते हुए आगे लिखा है, आपके हिसाब से गवर्नमेंट से सिक्योरिटी मांग लो पर हक नहीं। कंगना पर एक बार फिर वार करते हुए himanshi ने अपनी Instagram स्टोरी पर एक पोस्ट शेयर किया, जिसमें himanshi लिखती हैं, ओ तो अब आप गवर्नमेंट की नई स्पोक पर्सन हैं, बात को गलत एंगल देना तो कोई इनसे सीखे, ताकि कल ये लोग कुछ करें इससे पहले ही लोगों में रीज़न फैला दिया कि ये दंगे क्यों होंगे। स्मार्ट। और ना पहली गवर्नमेंट से पंजाब खुश था और ना अब। अगर हमारे सीएम साहब आके कुछ करते तो खुद ठंड में सड़कों पर न निकलते। आपको याद दिला दें कि himanshi khurana शुरू से ही किसानों के विरोध प्रदर्शन का हिस्सा रही है। बीते दिनों किसान रैली में हिस्सा लेने के चलते himanshi को कोविड नाइन्टीन भी हो गया था, जिसके बाद उन्होंने भीड़ में जाना बंद कर दिया था और क्वारंटीन हो गई थी। मगर अब himanshi बिल्कुल ठीक है। हाल ही में himanshi ने अपना जन्मदिन भी अपने रूमर्ड बॉयफ्रेंड आसिम रियाज के साथ दुबई में बड़ी ही धूमधाम से सेलिब्रेट किया, जिसकी फोटोज़ और वीडियोस सोशल मीडिया पर वायरल हुए थे।